तो दोस्तों आज का वीडियो है क्लास ट्वेल्थ BUSINESS STUDIES के लिए, जहां पर मैं आज आपको इस वीडियो में DIRECTING वाला चैप्टर शुरुआत करवा रहा हूं और आज हम डिस्कस करने वाले हैं DIRECTING का MEANING और DIRECTING के FEATURES। ठीक है, अच्छा चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो जल्दी से सब्सक्राइब करो, बेल के नोटिफिकेशन के साथ वीडियो को शेयर कर देना और लाइक कर देना और कमेंट करके बताओ यार कौन सा टॉपिक है जिस पे आपको वीडियो चाहिए BUSINESS STUDIES CLASS 12 में अभी। ठीक है, चलिए बात करते हैं आखिर DIRECTING चीज क्या होती है। एक बात बताओ यार, आपने प्लानिंग कर ली, आपने एक स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया, आपने क्या करा, फिर लोगों को भी हायर कर लिया, रिक्रूट कर लिया, सिलेक्ट कर लिया, सब कुछ कर लिया, क्या वो काम कर लेंगे अपने आप? नहीं भाई, वो अपने आप काम नहीं कर सकते। आपको क्या करना है, आपको ऐसे लोग चाहिए जो और लोगों को लीड कर सकें। कहने का मतलब क्या है, एक मैनेजर विदाउट लोगों को मोटिवेट किए, विदाउट उनको इंस्पायर करे, विदाउट उनको सुपरवाइज करे, क्या उस कंपनी में काम हो सकता है? ऐसे में नहीं हो सकता ना। इसका मतलब है भाई, बड़ा क्लियर सा मेंशन है कि आपको लोगों को सुपरवाइज करना पड़ेगा, उनको गाइडेंस देनी पड़ेगी और कभी-कभी वो डिमोटिवेट फील करेंगे, आपको उन्हें मोटिवेट भी करना पड़ेगा। ये सारी की सारी चीजें होती हैं बेसिकली DIRECTING. तो DIRECTING की एक डेफिनेशन बताता हूं, बहुत आसान सी है, उसे याद कर लेना। Directing is telling people what to do and seeing that they do it to the best of their ability. भाई आप डायरेक्ट करते हो किसी को, आप एक चीज सोचो यार, जैसे एक फिल्म का डायरेक्टर नहीं होता, वो क्या करता है, ऐसे करो वैसे करो, जब वो शूटिंग करवा रहा होता है तो वो सारी की सारी इंस्ट्रक्शंस देता है। बिल्कुल वैसे ही स्कूल के अंदर एक टीचर जो होता है वो क्या करता है, वो डायरेक्शन देता है अपने स्टूडेंट्स को कि ऐसे आपको काम पूरा करना है, इस तरीके से असाइनमेंट को कंप्लीट किया जाना। तो हमारी डेली लाइफ में ना यार बहुत सारे एग्जैक्ट एग्जाम्पल्स हैं जहां पे तुम्हें DIRECTING समझ में आने वाली है, क्योंकि DIRECTING के अंदर हम क्या करते हैं, we give instructions, we guide people to work and we supervise them, we motivate them, this is all directing. तो मैंने आपको अभी जैसे दो, दो एग्जाम्पल दिए, मैंने कहा था कि एक फिल्म का डायरेक्टर जब शूटिंग करता है, टीचर अपने बच्चों को समझाता है, उन्हें असाइनमेंट देता है, उनसे काम करवाता है, तो ये सब DIRECTING के ही एग्जाम्पल्स हैं। अब एक अगर बिजनेस की बात करूं मैं, एक मैनेजमेंट की बात करूं अगर, उसके अंदर DIRECTING को हम क्या बोल सकते हैं, it is a process of motivating, guiding, counselling and leading people. Why? Because we have to achieve some pre determined goals. इसलिए DIRECTING एक बिजनेस के अंदर, एक मैनेजमेंट के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। चलो अब समझते हैं DIRECTING के FEATURES. देखिए सबसे पहला फीचर है DIRECTING इनिशिएट्स एक्शन। भाई एक बात तो क्लियर है कि DIRECTING ना एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है मैनेजमेंट के अंदर।
जैसे और फंक्शन पर परफॉर्म किए जाते हैं, प्लानिंग है, ऑर्गेनाइजिंग है, STAFFING है, कंट्रोलिंग है, in the same manner directing is something जो आपके बिजनेस के अंदर एक्शन की शुरुआत करवाएगा। देखो बाकी जो सारे फंक्शन है ना, वो क्या करते हैं बेसिकली, वो एक्शन प्लान तैयार करते हैं। बट भाई एक बात बताओ, एक्शन प्लान को कोई बताने वाला नहीं होगा कि ये काम कैसे होगा, क्या बिजनेस चल सकता है? नहीं चल सकता। तो DIRECTING आपके बिजनेस में एक्शंस की शुरुआत कर, करवाता है। Therefore the point is directing initiates action. Second feature आएगा, directing is required at every level of management. कोई भी लेवल हो यार, लोअर लेवल हो, मिडिल लेवल हो, टॉप लेवल हो, सबको डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है। जहां पर भी सीनियर और सबॉर्डिनेट का रिलेशनशिप आएगा ना, आप समझ लो वहां पर डायरेक्शन की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि एक सीनियर को अपने सबॉर्डिनेट को डायरेक्शन देनी पड़ती है, उसे काम सिखाना पड़ता है, उसको मोटिवेट भी करना पड़ता है, ताकि वो जो गोल ऑलरेडी हमने डिसाइड कर रखे हैं वो अचीव हो पाए। स्कूल के अंदर अगर एक स्टूडेंट बोलता है जी मुझे ना इतने नंबर लेकर आने हैं, या टीचर बोलता है अपने बच्चों को कि भाई हमें ना इस बार का रिजल्ट ऐसे बनाना है, इतना बनाना है, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा सबको स्कोर करने हैं। अब गोल तो बना लिया, बट वो टीचर अब सारे बच्चों को डायरेक्शन देगा, उन्हें सिखाएगा, उनको मोटिवेट करेगा, उनको गाइडेंस देगा कि आपको किस तरीके से ये जो गोल बनाया है हमने इतने मार्क्स लाने का, ये अचीव हो सकता है। ठीक है, थर्ड पॉइंट लेते हैं, directing is a continuous activity. क्या सिर्फ एक बार ही मोटिवेशन की जरूरत पड़ेगी? क्या सिर्फ एक बार ही गाइडेंस की जरूरत पड़ेगी? नहीं, एक मैनेजर को अपनी टीम को कॉन्टिन्यूसली सुपरवाइज करना पड़ता है, कॉन्टिन्यूसली मोटिवेट करना पड़ता है। टॉप मैनेजमेंट अगर बदल भी जाती है, स्टिल DIRECTING कभी भी खत्म नहीं होती है। जैसे बहुत सारी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस की बात करूं, जैसे इन्फोसिस है, टाटा है, भेल है, इनके अंदर मैनेजर्स हो सकता है चेंज हो जाए, नया स्टाफ आ जाए, बट DIRECTING करना कभी भी बंद नहीं होता है, क्योंकि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर DIRECTING नहीं करवा पा रही है सो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम ही नहीं हो पाएगा। Therefore directing is not a one step process, it is a continuous process, it keeps on going in the organisation. क्योंकि लोग हैं तो उनको गाइडेंस जरूर चाहिए, उनको मोटिवेशन जरूर चाहिए, इसलिए DIRECTING एक कॉन्टिन्यूअस एक्टिविटी है। अगला फीचर आता है, directing is a creative function. भाई DIRECTING के अंदर हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम अपने प्लान को एक्शन में तो कन्वर्ट कर रहे हैं। अब आप सोचो अगर आप DIRECTING नहीं करोगे तो जो भी आपके रिसोर्सेज हैं वो तो एवं ही पड़े रहेंगे ना, मतलब वो वेस्ट चले जाएंगे। तो कहीं ना कहीं DIRECTING के थ्रू आपके जो अनयूज्ड रिसोर्सेज हैं, आपके जो रिसोर्सेज पड़े हुए हैं आपके पास, उनका आप इस्तेमाल भी करते हो, है ना। टूल्स पड़े हैं, मशीन्स पड़ी हैं, बट उन, उन्हें कोई सिखाने वाला नहीं है, इन्हें, इन्हें कैसे चलाया जाए, तो कैसे काम बनेगा, वो सारी चीजें वेस्ट हो जाएंगी। तो DIRECTING एक क्रिएटिव फंक्शन भी है।
अगला फीचर आता है कि DIRECTING टॉप टू बॉटम चलता है। यार ऑब्वियसली ये तो बड़ा सिंपल सी चीज है, जो सीनियर है वही तो अपने जूनियर को इंस्ट्रक्शन देगा, उसे वही तो सिखाएगा। अब ये थोड़ी है कि जूनियर अपने सीनियर को जाके सिखाने लग जाएगी नहीं जी ऐसे काम होता है, ऐसे करना चाहिए आपको, आप ये करो आप वो करो। सो, एक मैनेजर अपने इमीडिएट सबॉर्डिनेट को डायरेक्ट करता है, उनको सिखाता है, तो सारे के सारे लोग अपने इमीडिएट जो बॉस होता है उनका, उनसे इंस्ट्रक्शंस लेते हैं, उनसे मोटिवेशन लेते हैं। तो DIRECTING एक आपका फ्लो करता है टॉप टू बॉटम, ठीक है। लास्ट फंक्शन है directing is related to human factors. भाई आप डायरेक्ट किसको करोगे? मशीनों को तो डायरेक्ट करोगे नहीं आप, आप करते हो लोगों को डायरेक्ट। तो directing is always concerned with human beings. But यहां पर मैं कहना चाहूंगा कि DIRECTING ना थोड़ा सा चैलेंजिंग है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है। पता है क्यों? क्योंकि लोग कॉम्प्लेक्स होते हैं, लोगों को समझना, उनके नेचर को समझना, उनके नेचर को प्रिडिक्ट करना बड़ा टफ होता है। इसीलिए DIRECTING थोड़ा सा डिफिकल्ट है, थोड़ा सा चैलेंजिंग है। बट हाँ, directing is must in every organisation. Directing has to be done continuously, it is everywhere. So आज की वीडियो में मैंने आपको समझा दिया DIRECTING का MEANING और DIRECTING के FEATURES क्या होते हैं। वीडियो I hope पसंद आया होगा। सब्सक्राइब करे बिना यार मत छोड़ना, और सारा चैप्टर कंप्लीट करवाने वाला हूं, हर एक टॉपिक का आपको वीडियो मिलने वाला है, ठीक है। सो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक क्या करना है, पढ़ाई करनी है और मस्ती करनी है। Thank you so much, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।